जनजन के अवाज आप तक पहुँचाने के लिए जेन भारत की डीम रांची के में रोड अलबाटे का चौक में मौजूद है पंजाब में आम आदमी पार्टी जीत हासिल की है इसको लेकर एक विजय जुलूस निकाला गया है यह कुछ लोगां से बात करते कि उनका क्या कहना है विजय जुलूस है पंजाब में हमारी सरकार बनी है हमने पंजाब को जीता है जहां कॉंग्रेस की सरकार थी और यह काम की जीत है यह राजनीती वाली जीत नहीं है जिस तरह से इंडिया हिंदुस्तान में दिल्ली मॉडल पेश किया गया यह दिल्ली मॉडल का जीता जाकता सुबूत पंजाब है मानी परधान मंतरी गुजरात मॉडल लाके पूरे देश को बरबात कर दिये बेच दिये लेकिन यह दिल्ली मॉडल है जो जर पंजाब में नजर आ रही है काम की राजनीती है, सिच्छा की राजनीती है, स्वास्त की राजनीती है, पानी और बिजली की राजनीती है, महिलाओं की सुरच्छा की राजनीती है मैं इससे पहले भी चुनाव 2019 की चुनाव भी आमाद्मी पाटी जारकन में लड़ी थी लेकिन कही न कही हमने सीट नहीं लाया उसका अफसोस नहीं है आने वाली चुनाव में हम बहुत ताकत के साथ जारकन में भी सरकार बनाएंगे और पूरे हिंदुस्तान में एक विकल्प के तोर पे आमाद्मी पाटी उबरेगी यास्मिल लाल परवेस परवक्ता है आज जो पंजाब वाले को मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं कि जो आमाद्मी पाटी पर भी स्वास किये और पूरे जीस परकार एक इतिहासिक जीत है इतना इतिहासिक जीत कोई पाटी आज तक मनाई जीस परकार हमारी पाटी दिली में मनाई उसी परकार पंजाब में भी मना रही है क्योंकि आम आदी पाटी का जो काम है जो सिक्षा, स्वास्ट, बेरोजगारी, महंगाई इस पर कोंट्रोल करना है और केजरिवाल जी हमारे जनता की काम करके जिस परकार बिधायकों को सुभधा मिलना है वो हमारे आम जनता को देने के लिए वादा किये हुए है कि जो के बिधायकों की सुभधा है, बिजली फिरी है तो हम जनता को भी देकर बिजली स्वास, सिक्षा, इस पर वो काम कर रहे हैं और पूरे देश में बेरोजगारी का भी वो काम कर रहे हैं तो जैसा कि आपने देखा कि जीत हासल होने के बाद इन लोगों में कितनी खुशी है, जीन भारत के लिए रांची से वीडियो जर्नेलिस्टोनुपांडे के साथ मैं राशे का बजाज अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें